नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel online exam mission पर। दोस्तों, हमारे चैनल पर डेली आपको यहाँ पर top 20 question current affair के कराए जाते हैं। ये पार्ट नंबर आपका 21 है। इसके पहले हमने 20 पार्ट आपके कंप्लीट कर दिए हैं और उसके हमने प्लेलिस्ट भी बना दिया है। साथ में आपको बता दें कि यहाँ पर डेली आपको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर का भी वीडियो आता है। अब तक आपके तीन पार्ट आपके हो चुके हैं, साथ में आपकी यूपी स्पेशल भी कराई जाती है। तो आप उत्तर प्रदेश करंट अफेयर भी यहाँ पर लगा सकते हैं टेस्ट, और उसकी भी हमने प्लेलिस्ट बना दिया है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और प्लेलिस्ट में बने हुए सभी वीडियो एक एक करके आप देखते चलिए। चलिए, क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि सत्रहवीं लोकसभा में कुल कितनी महिलाएँ लोकसभा सदस्य निर्वाचित हुई हैं? तो आपकी सत्रहवीं लोकसभा में कुल कितनी महिलाएँ हुई हैं भाई? तो राइट आंसर अगर आपका यहाँ पर सही है कौन सा? डी नंबर 78 महिलाएँ, अर्थात 78 महिलाएँ आपकी जो सत्रहवीं लोकसभा में क्या हुई हैं, आपकी निर्वाचित हुई हैं। और याद रखिएगा कि इन 78 में से 11 महिलाएँ ऐसी हैं जो कि आपके उत्तर प्रदेश से, कहाँ से? उत्तर प्रदेश से आपकी 11 महिलाएँ लोकसभा सदस्य आपकी चुनी गई हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा जा सकता है कि इस बार की सबसे आ, कम, मतलब कह सकते हैं सबसे कम उम्र की जो सांसद बनी है आपकी कौन? तो ये बनी आपकी चंद्रानी मुर्मू। चंद्रानी मुर्मू आपकी हैं, ये कहाँ की हैं? तो याद रखिएगा कि ये उड़ीसा राज्य के क्योंझर संसदीय क्षेत्र से आपकी निर्वाचित हुई हैं चंद्रानी मुर्मू, जो कि आपकी इस लोकसभा में सबसे कम उम्र की संसद बनी है। समझ में आ गया भाई? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया यहाँ पर कि मई 2019 में भारत से किस वस्तु के निर्यात के लिए भारत एवं चीन के मध्य एक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर हुए हैं? तो याद रखिए आपके भारत से वस्तु के निर्यात के लिए चीन ने यहाँ पर हस्ताक्षर किया है, तो आपके किस चीज़ के लिए हस्ताक्षर यहाँ पर किया है? आम दिया है, अंगूर दिया है, मिर्च दिया है और आपका बासमती चावल दिया है। तो राइट आंसर आपके यहाँ पर हो जाएगा कौन सा भैया? सी नंबर आपका हो जाएगा मिर्च के लिए। अर्थात मई 2019 में भारत से चीन को मिर्च आहार निर्यात करने की भारत एवं चीन के मध्य एक प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर हुए। और इनमें से पहले जो कह सकते हैं, इसके पहले आपकी चीन को तंबाकू के पत्ते, मत्स्य, अब तेल, बासमती ये पहले आपके हुए थे, लेकिन इस बार जो आपका हुआ है वो आपके मिर्च आहार पर कह सकते हैं आपका निर्यात में कह सकते हैं इस बार को हस्ताक्षर हुए हैं। ठीक है, मिर्च में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि सूफी दरगाह दाता दरबार, सूफी दरगाह आपकी कौन सी है? दाता दरबार है, दाता दरबार है, दरबार है। तो सूफी दरगाह दाता दरबार कहाँ स्थित है? तो आपकी दाता दरबार जो है वो आपकी स्थित है कहाँ पर? तो ये आपके लाहौर में। याद रखिएगा कि सूफी दरगाह जो कि बहुत ही चर्चित में रही थी, आपके मई 2019 से इस दरगाह के बाहर आपके शक्तिशाली विस्फोट के कारण ये आपका चर्चा में आया था। ये जो आपका दाता दरबार है वो पाकिस्तान के लाहौर में स्थित है। ठीक है, और कह सकते हैं यह दरगाह दक्षिण एशिया की सबसे बड़ी सूफी दरगाहों में से एक है। ठीक है, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि विशेष अल्ट्रा लो एमिशन जोन लागू करने वाला विश्व का पहला शहर कौन सा बन गया है? विशेष ultra low emission low zone लागू करने वाला विश्व का पहला शहर, ये आपका शहर कौन सा हो गया? तो याद रखिएगा आपका ये लंदन बन गया है, बी नंबर आपका हो जाएगा। अप्रैल 2019 में लंदन एक विशेष अल्ट्रा लो एमिशन जोन लागू करने वाला विश्व का पहला शहर आपका बन चुका है। ठीक है भैया, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे, भारत की पहली, भारत की पहली कोल्ड स्प्रे स्मार्ट लैब कहाँ स्थापित की गई? तो भारत की पहली कोल्ड स्प्रे स्मार्ट लैब जो स्थापित की गई है ये की गई है आपके आईआईटी मद्रास। ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा, आईआईटी मद्रास में की गई है। और याद रखिए मद्रास के परिसर में स्थापित की गई या भारत में किसी भी शैक्षणिक संस्थान में स्थापित होने वाली पहली इस तरह की आपकी हाई प्रेशर कोल्ड आपकी कह सकते हैं स्प्रे सुविधा आपकी स्थापित की गई है। ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि अटल भाषांतर योजना किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई? अटल भाषांतर योजना किस मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई है? तो ये शुरू की गई है आपके ऑप्शन राइट आपके बी, विदेश मंत्रालय के द्वारा। विदेश मंत्रालय के द्वारा अटल भाषांतर योजना आपकी शुरू की गई है। ये है क्या? तो याद रखिए इस योजना के तहत भाषा विशेषज्ञों को प्रशिक्षित करके हिंदी भाषा में, अरबी में, चीनी में, फ्रांसीसी, जापानी, रूसी एवं स्पेनिश के विलोमता अनुवाद किए जाएंगे। आपकी भाषा विशिष्ट दुनिया भर के आपके होंगे, इसमें तैयार किए जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला दिया है कि 15 से 16 जनवरी 2019 के मध्य वैश्विक विमानन, विमानन, विमानन शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो आपके 15 से 16 जनवरी 2019 के मध्य वैश्विक विमानन शिखर सम्मेलन जो कि पहला सम्मेलन है आपका, और ये जो आपका आयोजित हुआ है आपके मुंबई में। याद रखिए जो आपका पहला होता है शिखर वो तो क्वेश्चन पूछ ही लेता है। तो आपके 15 से 16 जनवरी के मध्य वैश्विक विमानन शिखर सम्मेलन मुंबई में आयोजित हुआ और इस पहले शिखर सम्मेलन का मुख्य विषय था सभी के लिए उड़ान। क्या था भाई? सभी के लिए उड़ान था, अर्थात यहाँ पर कह सकते हैं फ्लाइंग फॉर ऑल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि मई 2019 में संयुक्त राष्ट्र आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्यालय ने किसे सासाकावा पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया? तो ये कह सकते हैं कि संयुक्त राष्ट्र आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए इन्हें दिया गया है और किसने दिया है इस पुरस्कार नाम है सासाकावा पुरस्कार। और ये कह सकते हैं आपका कौन सा है, तो इसे कह सकते हैं कि ये किसे दिया गया है, तो ये दिया गया है आपके ऑप्शन राइट आपके बी डॉक्टर प्रमोद कुमार मिश्रा को। किसको भैया? तो डॉक्टर प्रमोद कुमार मिश्रा को दिया गया। कह सकते हैं कि आपके संयुक्त राष्ट्र आपदा जोखिम न्यूनीकरण के लिए भारत के हैं प्रधानमंत्री के अपार प्रधान सचिव रहे हैं आपके ये कौन, प्रमोद कुमार मिश्रा को सासाकावा पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया और यह पुरस्कार उन्हें आपदा जोखिम न्यूनीकरण के क्षेत्र में आपका दिया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि इक्यासीवें टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट के मास्टर ग्रुप का खिताब किसने जीता? तो टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट के मास्टर ग्रुप का खिताब जो जीते हैं वो जीते हैं आपकी ऑप्शन राइट आपका B Magnus Carlsen, Magnus Carlsen. और कह सकते हैं कि मास्टर ग्रुप का खिताब आपके नॉर्वे के आपके हैं, कौन ये? नॉर्वे के हैं आपके मैग्नस कार्लसन ने जीता है। और यह टूर्नामेंट जनवरी 2019 में नीदरलैंड के आपके विजक आना जी में आयोजित हुआ था। विजक आना जी में आपका हुआ था, ये जगह पड़ती है आपके नीदरलैंड में, ठीक है। किसने जीता आपके? Magnus Carlsen. नेक्स्ट कर आपसे कि 103वां संविधान संशोधन अधिनियम 2019 किस तिथि से प्रभावी हुआ? तो याद रखिए 103वां संविधान संशोधन 2019 में, अर्थात कह सकते हैं जो आपका एक जो 14 जनवरी 2019 से प्रभावी हुआ, कब से? 14 जनवरी 2019 से। और 124वां संविधान संशोधन विधेयक को ही एक सौ तीनवां कहा जाता है, अर्थात जो 124वां आपका विधेयक आपके आया था, ठीक है, वही आपका कह सकते हैं कि संविधान संशोधन अधिनियम जो बना है वो आपका 103 बना है। देखो यहाँ पर विधेयक और अधिनियम क्या होता है? विधेयक होता है कि कोई भी चिट या कह सकते हैं किसी भी बात पर आ, सरकार के लिए बोलते हैं कि नहीं सिग्नेचर करेंगे लोकसभा राज्यसभा, तो वो विधेयक होता है। लेकिन जब सिग्नेचर हो जाता है, वो पारित हो जाता है, तो आप क्या कह सकते हैं कि वो आपका अधिनियम बन जाता है। तो वही 124वां जो विधेयक था वो आपका पारित होने के बाद आपका अधिनियम बन गया है, ठीक है। तो आपके 123वें संशोधन के नियम हुआ क्या है, तो इस अधिनियम के तहत उच्च वर्ग के गरीब लोगों को सरकारी नौकरियों और शिक्षा के क्षेत्र में 10% आरक्षण आपका देने का प्रावधान किया गया है। तो ये जो आपका 103वां नंबर का संशोधन अधिनियम जो बन चुका है, इसे कब प्रभावित किया गया? ये किया गया आपके 14 जनवरी 2019 को। भाई समझ में आ गया ना, अधिनियम और आपके कह सकते हैं जो अभी हमने बताया विधेयक। अगर नहीं समझ में आया तो आप हमारे पॉलिटी के वीडियो देखिएगा हमारे दूसरे चैनल Dev Gk Tricks में, वहाँ पर आपको विस्तार से बताया जाता है। नेक्स्ट कर आपसे कि मार्च 2019 में, कब भैया? मार्च 2019 में अस्ताना, जो कि अस्ताना कामा कजाकिस्तान में संपन्न विश्व शतरंज टीम चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक किस देश ने जीता? ये आपकी 2019 में अस्ताना में कजाकिस्तान में संपन्न विश्व शतरंज टीम चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जो जीता है किसने जीता है? तो भाई ये जीता है आपके ऑप्शन राइट आपके बी, आपके रूस ने। याद रखिएगा कि कजाकिस्तान में संपन्न विश्व शतरंज टीम चैंपियन 2019 में रूस ने स्वर्ण पदक जीता और इंग्लैंड ने रजत रजत पदक जीता है। जबकि महिला टीम चैंपियंस में देखा जाए तो चीन ने स्वर्ण पदक जीता है और रूस ने रजत पदक जीता है। समझ में आ गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि फेसबुक एशिया क्या दिया है? फेसबुक एशिया में अपना पहला डेटा सेंटर कहाँ स्थापित कर रहा है? तो फेसबुक जो कि आपके एशिया में अपना पहला डेटा सेंटर स्थापित कर रहा है, ये आपके सिंगापुर में। कहाँ पर भाई? आपके सिंगापुर में स्थापित कर रहा है। और यह जो डेटा सेंटर है वो आपके वर्ष 2022 तक आपका संचालित हो जाएगा। नेक्स्ट कर आपसे पाकिस्तान के किस शहर में गुरु नानक महल स्थित है? तो पाकिस्तान के किस शहर में गुरु नानक महल स्थित है? ये स्थित है आपके ऑप्शन राइट आपके डी, नरोवल। कहाँ? नरोवल। और याद रखिए कि ये जो आपका महल है वो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के लाहौर से लगभग 100 किलोमीटर दूरी पर नरोवल शहर में स्थित है। और मई 2019 में स्थानीय लोगों द्वारा इस महल को क्षति पहुंचाई गई थी। और याद रखिए इस महल की दीवारों पर सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक के चित्र भी बने हुए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि अप्रैल 2019 में संयुक्त अरब अमीरात अर्थात यूएई ने किसे अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान जायद मेडल से सम्मानित किया है? तो आपके यूएई ने जायद मेडल से सम्मानित किसे किया है? तो ये जो आपका सम्मानित किया है आपके नरेंद्र मोदी को, आप सबको पता होगा इस प्रश्न का जवाब। ठीक है, नरेंद्र मोदी जी को ये सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया जायद मेडल। ठीक है, और यह पुरस्कार उन्हें दोनों देशों के आपसी आपसी संबंधों को मजबूत बनाने के लिए प्रदान किया गया है। नेक्स्ट कर आपसे, माउंट एवरेस्ट चोटी को फतह करने वाले पहले एचआईवी संक्रमित पर्वतारोही कौन है? अर्थात ये व्यक्ति जो हैं एचआईवी से पीड़ित थे और उन्होंने अपनी दूसरी प्रयास में आपके कह सकते हैं कि माउंट एवरेस्ट की चोटी को फतह पा लिया है। ये आपके नेपाल के हैं, तो नाम क्या है इनका? तो याद रखिए ये आपके नेपाल पर्वतारोही हैं आपके गोपाल श्रेष्ठ। ए नंबर आपका हो जाएगा, गोपाल श्रेष्ठ हैं और इन्होंने इस चोटी को फतह किया है। और कह सकते हैं एचआईवी संक्रमित पहले ऐसे आपके रहे हैं जो कि पहले एचआईवी संक्रमित रहे हैं और इन्होंने पर्वतारोहण में कह सकते हैं दूसरी प्रयास में इन्होंने चोटी को फतह किया। ठीक है, नेक्स्ट कर आपसे, विश्व का सबसे ऊंचा इंडोर वाटरफॉल किस देश में बनाया गया है? तो विश्व का सबसे ऊंचा इंडोर वाटरफॉल ये आपका बनाया गया कहाँ पर? तो ये बनाया गया आपके सिंगापुर में। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। ये आपके विश्व का सबसे ऊंचा इंडोर वाटरफॉल सिंगापुर के जेवेल चोंगी एयरपोर्ट में बनाया गया है। कहाँ पर? तो जेवेल चोंगी एयरपोर्ट में बनाया गया है और यह लगभग 40 मीटर ऊंचा है। और इस वाटरफॉल की डिजाइन वास्तुकार जो आपके हैं वो आपके मोसे सफ़ी ने तैयार किया है। मोसे सफ़ी ने तैयार किया है इसका डिजाइन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि प्रतिवर्ष विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व गौरैया दिवस जो मनाया जाता है वो आपके 20 मार्च को मनाते हैं। कब मनाते हैं? तो 20 मार्च को मनाते हैं आपका विश्व गौरैया दिवस। ठीक है, वहीं पर देखा जाए तो आपका 24 अप्रैल से क्वेश्चन बनता है, 24 अप्रैल को तो विश्व क्षय दिवस। ठीक है, विश्व क्षय दिवस मनाते हैं। छः मतलब छः ये बनाने टीबी दिवस होता है जो छः। ठीक है, तो विश्व क्षय दिवस मनाते हैं। और 7 अप्रैल को मनाते हैं विश्व स्वास्थ्य दिवस। ठीक है, और 15 मई की बात करें तो 15 मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाते हैं। ठीक है, चारों पॉइंट क्लियर हुए भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया यहाँ पर कि श्री चैतन्य सांस्कृतिक विश्व धरोहर केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? श्री चैतन्य सांस्कृतिक विश्व धरोहर केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा आपके माया माया, मायापुर में। कहाँ पर? मायापुर। तो बात आती है मायापुर पड़ता कहाँ है? तो मायापुर पड़ता है आपके बंगाल में। याद रखिए पश्चिम बंगाल के नादिया जिले में स्थित है, जहाँ पर इस्कॉन का वैश्विक मुख्यालय भी है, इस्कॉन का। ठीक है, आप लोग इस्कॉन का नाम सुने ही होंगे। नेक्स्ट कर आपसे कि इंदिरा मिरी इंदिरा मिरी यूनिवर्सल विधवा पेंशन योजना किस राज्य में शुरू की गई? तो योजना का नाम है इंदिरा मिरी यूनिवर्सल। तो ये जो आपकी शुरू की गई है विधवा पेंशन आपकी योजना है और शुरू की गई कहाँ पर? तो आपकी असम में। याद रखिएगा कि इंदिरा मिरी यूनिवर्सल विधवा पेंशन योजना असम में शुरू की गई और इस योजना के तहत पैंतालीस वर्ष तक की आयु वाली अगर महिला के पति का निधन होता है तो उसे तत्काल पारिवारिक सहायता के रूप में राज्य सरकार आपके कह सकते हैं कि एक मुश्त तक पच्चीस हज़ार रुपये की राशि प्रदान करेगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि विश्व में दूसरा सर्वाधिक कच्चा इस्पात उत्पादक देश कौन बन गया है? हमने एक पिछले वीडियो में भी इस प्रकार का प्रश्न आया था, बहुत ही अच्छे से समझाया भी था कि आपका विश्व में दूसरा सर्वाधिक कच्चा इस्पात उत्पादक देश कौन है? चीन है या आपका भारत है या जापान है या आपका ऑस्ट्रेलिया। यहाँ पर आपका विश्व में दूसरा पूछा गया है, आपको जवाब देना है। ठीक है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड के रूप में आपको जवाब देना है। फर्स्ट में कौन है, सेकंड में कौन है, आपका थर्ड में कौन है, आपको जवाब देना है। ठीक है फ्रेंड्स, आज की वीडियो इतना है और हमने बता दिया उत्तर प्रदेश करंट अफेयर जरूर देखिएगा। ठीक है, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।